हेलो मेरे प्यारे दोस्तों, once again welcome back to my channel Maths with Aarna. You are watching my videos and if you like my videos please subscribe my channel and like, subscribe and share. आज जैसे कि आप देख सकते हो जो मेरा क्वेश्चन है वो क्लास टेंथ से है और मैंने जो लास्ट भी काफ़ी वीडियोस अपलोड किए हैं वो क्लास टेंथ से ही की हैं और ये height and distance का क्वेश्चन है, कोई जो थोड़े इम्पॉर्टेंट से क्वेश्चन है उन्हीं की मैंने जो है वीडियोस डाली हैं और आगे भी मैं उन्हीं की ही वीडियोस डालूंगी। तो जैसा कि आप मेरा क्वेश्चन देख सकते हैं, तो आइए क्वेश्चन रीड करते हैं। And observed from the top of a hundred metre high light house, एक ऑब्जर्वर है, वो ऑब्जर्वर एक light house के ऊपर खड़ा है और light house जो है उसकी हाइट कितनी दी हुई है, हंड्रेड मीटर। एंगल ऑफ depression का मतलब होता है वो ऊपर से नीचे की तरफ देख रहा है, तो वो दो शिप को देख रहा है, एक पे बन रहा है थर्टी डिग्री का एंगल और एक पे बन रहा है 45 डिग्री का एंगल ऑफ depression. और जो शिप है वो एक दूसरे के पीछे है सेम साइड पे, तो उन दोनों के बीच की डिस्टेंस निकालनी है। तो ये जो height and distance के क्वेश्चन होते हैं इसमें सिर्फ और सिर्फ फिगर का खेल होता है। अगर आपकी फिगर एग्जैक्टली एक्यूरेट बन गई है तो क्वेश्चन करना तो बहुत इजी होता है, टी रेशियोज लगाने होते हैं और जो अननोन वैल्यू होती है उसको फाइंड आउट करना होता है। तो आइए अपनी फिगर ड्रॉ कर लेते हैं। ये कह रहा है कि एक light house है जो कि हमारा कितना है, हंड्रेड मीटर हाई है। This is the light house है ए बी और ये हंड्रेड मीटर हाई है। तो ये जो हमारा ऑब्जर्वर है वो यहाँ खड़ा है और वो मान लो भाई दो शिप्स हैं, इसके लेवल पे हम मान लेते हैं एक शिप ये है सी और एक शिप ये है डी, जो एक दूसरे के बिल्कुल एग्जैक्टली सेम साइड पर है और एक दूसरे के पीछे हैं। तो ये जब देखेगा तो ये इसको भी देखेगा और इसको भी देखेगा, यानी कि ये इन दोनों को देख रहा है, तभी तो एंगल ऑफ depression बनेगा। तो हम इसके पैरेलल ऐसे एक परपेंडिकुलर लाइन ड्रॉ कर लेते हैं। तो जो एंगल हमारा बन रहा है वो थर्टी डिग्री और 45 डिग्री बन रहा है। अब देखो छोटा थर्टी होगा, बड़ा 45 होगा, ठीक। तो हमारा ये वाला एंगल थर्टी होगा ऑल्टरनेट से और ये वाला एंगल 45 डिग्री होगा। अब ये कह रहा है कि हमें क्या निकालनी है, find the distance between the ship. हमें हम मान लेंगे x be the distance between the two ships. Required जो डिस्टेंस है वो मैंने एक्स मीटर मान ली। तो देखो कितना इजी है, पहले हम ट्राइंगल बी सी ए में लगाएंगे और सीधा सीधा हमारा ए सी आ जाएगा, और जब हमारा ए सी आ जाएगा फिर हम ट्राइंगल डी बी ए में लगाएंगे और हमारा डी सी आ जाएगा। बस फिगर का था इतना बड़ा क्वेश्चन, छोटी सी फिगर और क्वेश्चन सॉल्व। सॉल्यूशन हम कर लेते हैं। Let the distance between the two ships, दो शिप के बीच की जो हमने डिस्टेंस है ना वो मेरा क्या मैंने मान लिया, बी एक्स मीटर मान ली मैंने, ठीक है। फिर हम पहले क्या लगाएंगे, इन ट्राइंगल, अ, बी सी ए में हम लगाएंगे टेन फोर्टी फाइव, इनमें जो मेनली टेन ही लगेगा। टेन फोर्टी फाइव होता है पी बाय बी, तो पी परपेंडिकुलर है हमारा ए बी अपॉन ए सी, ठीक। अब टेन फोर्टी फाइव होता है हमारा वन, ए बी है हमारा हंड्रेड, ए सी है हमारा, हमें फाइंड आउट करना है, तो यहाँ से जो ए सी की वैल्यू आ गई वो कितना आ गई, हंड्रेड मीटर आ गई, ठीक है। अब हम लगाएंगे बड़े वाले ट्राइंगल में, यानी कि बी डी ए में। In triangle B D A, B D A में हम लगाएंगे टेन थर्टी, तो जो हमारा टेन थर्टी होगा पूरा क्या होगा, ए बी और ए, डी, तो A B by A D. Tan thirty की वैल्यू होती है one by root three is equal to A B हमारा हंड्रेड है और जो हमारा ए डी है वो है A C plus D C, one by root three. अगर हम क्रॉस मल्टीप्लाई करें तो आपका आएगा hundred root three is equal to A C हमारा आया था हंड्रेड और डी सी है हमारा एक्स, हमें एक्स ही निकालना है, तो एक्स क्या होगा, hundred root three minus hundred, root three की वैल्यू कह रहा है वन पॉइंट सेवन थ्री रखिए माइनस हंड्रेड, आप वन पॉइंट सेवन थ्री की हंड्रेड से मल्टीप्लाई करोगे वन सेवेंटी थ्री आएगा माइनस हंड्रेड, वन सेवेंटी थ्री में से हंड्रेड गया सेवेंटी थ्री मीटर, यानी कि जो रिक्वायर्ड डिस्टेंस है शिप्स के बीच की वो कितनी है, सेवेंटी थ्री मीटर्स है। तो हम लिखेंगे hence the required distance between the ships is 73 meter. अगर आपको ये क्वेश्चन समझ में आया हो और आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए। Thanks for watching.